सब्सक्राइब कीजिए Savvy Share Academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
दोस्तों, यदि आपको याद हो तो मैंने फ्राइडे को ही कह दिया था, यदि शांति वार्ता कायम हुआ या उससे बात जमा तो निश्चित रूप से मंडे मार्केट एक पॉजिटिव ट्रेंड जरूर दिखाएगा, और ऐसा नहीं हुआ तो मार्केट में करेक्शन छोटा सा आ सकता है। ये वाक्य मैंने फ्राइडे के दिन कहा था, आप चाहें तो चेक कर लीजिएगा। तो आज वही बात हुआ दोस्तों, जो मैंने वास्तव रूप से कहा भी था कि मार्केट में पॉजिटिव ट्रेंड आने के बेसिक पॉइंट यही है, इसका बेसिक जो कारण है आज बढ़ने का यही है कि यूक्रेन रशिया का शांति वार्ता वाला बात विषय वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव शांति वार्ता के लिए अब वो टॉक होल्ड कर रहे हैं, तो जिसके फलस्वरूप आज का Sensex भी जोरदार बढ़ा। Sensex आपने देखा ही दोस्तों, 56,486, 935 point plus, Nifty 50 16,871, 240 point plus. तो दोस्तों अब बात तो यही है कि शांति वार्ता हो रही है या बात विषय, तो जहाँ भी आशा की किरण दिखाई दे रही है तो बात विषय यही बन रहा है कि चलो अब मार्केट में बाइंग किया जाए क्योंकि वॉर ख़त्म हो रहा है। लेकिन जब तक दोस्तों ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं होता है तब तक इस चीज़ को हम वास्तविक नहीं मान सकते हैं, ये भी आपको मानकर चलना चाहिए। क्योंकि जब तक सीज फायर, जब तक रशिया ऑफिशियली अनाउंस नहीं करता तब तक ये बात सिर्फ एक समझ लीजिए न्यूज़ की लहर चल रही है मार्केट में, और न्यूज़ की लहर से ही देखिए आज हज़ार पॉइंट के आसपास मार्केट प्लस रहा, 935 पॉइंट Sensex प्लस रहा। तो इससे एक बात तो जाहिर है दोस्तों कि पूर्ण रूप से मार्केट में अगर ये रशिया यूक्रेन का वॉर रुक गया तो जैसे मैं पहले भी कई बार दोहराया था, अगर आप ध्यान से मेरा पिछले वीक का भी ऑडियो सुनेंगे तो मैंने कई बार ये बात रिपीट भी किया है कि मार्केट बहुत ही बुलिश हो जाएगा यदि ये पूर्ण रूप से वॉर समाप्त हो जाता है तो, क्योंकि फिर फंडिंग जोरदार होगा, मार्केट में पहले से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अब होगा, जिससे बुलिश ट्रेंड होने की संभावनाएं ज़्यादा बढ़ गई है। और जो लोग छोटा-मोटा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या सोच रहे थे, अक्सर क्या होता है दोस्तों, रिटेल इन्वेस्टर के पास जब समय सही रहता है इन्वेस्ट करने के लिए तो वहाँ डर के कारण इन्वेस्ट नहीं कर पाते हैं, और जब इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए और जहाँ थोड़ा-थोड़ा प्रॉफिट बुक करना चाहिए वहाँ पर एंट्री बड़ा रूप में ले लेते हैं, और बाद में फिर कोई ऐसा नेगेटिव न्यूज़ रहा तो मार्केट फिर से डाउन। तो इसलिए दोस्तों मैंने कहीं और कई बार इस बात को कहा भी था कि छोटे-छोटे रूप में मार्केट जब भी हज़ार पॉइंट या उससे भी ज़्यादा या आसपास गिरा भी था, तभी भी दोस्तों मैं यही कह रहा था कि आप थोड़े-थोड़े मात्रा में जो अच्छे क्वालिटी स्टॉक है उसे खरीदना चाहिए। तो देखिए यही बात रहा जो आज हम देख ही रहे हैं। तो जिन्होंने फ्राइडे शेयर्स खरीदा, आज लगभग ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्रॉफिट में ही रहे।
चलिए आगे की बात करते हैं, कल की तारीख में मार्केट का क्या रूप स्वरूप होगा, जैसे 15 मार्च 2022 के दिन। दोस्तों अगर ये आज रात तक शांति वार्ता समाप्त मतलब पूर्ण रूप से पॉजिटिवली हुआ और इसे शांति वार्ता को वास्तविक रूप दिया गया और सीज फायर वास्तविक रूप से हुआ, तो कल भी मार्केट काफ़ी बुलिश हो रहेगा दोस्तों, पहली बात। और यदि ये बात नहीं संभव हुआ या कुछ बातें पॉलिटिकल इश्यूज के कारण रुक सा गया या उनका बॉम्बार्डमेंट चल ही रहा है, तो इसका असर सेंटीमेंट जरूर पड़ सकता है दोस्तों। तो यदि शांति वार्ता सफल रहा, सीज फायर हुआ, तो कल मार्केट और ज़्यादा बुलिश रहेगा दोस्तों, कल की तारीख की बात कर रहा हूँ। और नहीं हुआ तो मार्केट एक वॉलेटाइल पोस्ट पे ज़्यादा चला जाएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो बेचने वाले की संख्या बढ़ने लगेगी और ख़रीदने वाले की संख्या कम होने लगेगी, जिसके कारण मार्केट वॉलेटाइल हो जाएगा कल की तारीख में। इसलिए आप इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा कि यदि शांति वार्ता सफल हुआ, सीज फायर हुआ, तो मार्केट कल काफ़ी काफ़ी बुलिश रहेगा दोस्तों। और ऐसा नहीं हुआ तो उसी तरह से कल मार्केट वॉलेटाइल ज़्यादा रहेगा, मार्केट में वॉलेटिलिटी बढ़ जाएगी। बस यही कहना था आपको, आपको ये नॉलेज के लिए कल की तारीख में जो होना है। तो बस यही कहूँगा दोस्तों। और इसी के साथ साथ सारी आज जितने मार्केट आपने देखा इतना प्लस रहा, तो हमारे सारे stock growth oriented penny stock काफ़ी जोरदार ऊपर रहा, मल्टीबैगर स्टॉक का जोरदार रूप रहा, सब कोई four percent, five percent, six percent इस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा सब शेयर्स ऊपर ही रहे। तो उसी के साथ साथ हमारा डायमंड स्टॉक भी जोरदार ऊपर रहा दोस्तों, जो आज हमने पूर्ण रूप से ये देखा कि मार्केट का जो वास्तविक रूप हमारा रहा पर्टिकुलर स्टॉक का, जो फोर टू सेवन परसेंट भी आज प्लस रहा। यानी स्पेशली मैं डायमंड स्टॉक की बात कर रहा हूँ दोस्तों। कुछ हमारे जो पहले के भी डायमंड स्टॉक हैं, फिर बाद वाले भी हैं, उसमें भी बढ़ोतरी रहा। तो कुल मिला के मैं यही कहूँगा दोस्तों कि इससे संबंधित ये सब आपको लेना चाहिए दोस्तों। अपने बजट के अनुसार आप अच्छे क्वालिटी स्टॉक को जब आप इन्वेस्ट करते हैं जिसमें, तो पूर्ण रूप से आज नहीं तो कल आप सफल रहेंगे और एक अच्छा रिटर्न भी देखेंगे। तो बस, और जैसे कि हमारा मल्टीबैगर स्टॉक आज भी एक डबल हुआ दोस्तों, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। <laughs> मैं तो बस खुशी की बात आपसे बोल देता हूँ, शेयर कर लेता हूँ, और क्या कहूँ। और बाकी इस सर्विस से संबंधित जो भी आपको जानकारी चाहिए आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं।